शीला, ये क्या कर रही हो? ये टिक्की गोल बनाओ। लाओ मैं बताता हूँ। ये देखो, इसे दोनों हाथों के बीच ऐसे घुमाओ, फिर हल्के हाथों से दबाना। देखो, बनी ना एकदम बराबर और गोल।
ओफो, आपके भी ना बड़े नाटक हैं। एक बात बताइए, ये टिक्की जानी तो बर्गर के अंदर ही है ना? कौन सा लोग आपके बर्गर को खोल कर देखने वाले हैं कि टिक्की गोल है या चौकोर? हं, ऐसे लगे रहेंगे तब तो हो गया।
<laughs> शीला, लोग खोलकर देखें या न देखें, मैं चाहता हूँ कि मेरे बर्गर में सब कुछ बढ़िया होना चाहिए, इसके रंग रूप से लेकर इसके स्वाद तक, किसी को कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए।
हाँ तो कौन करता है शिकायत? लोग इतना तो पसंद करते हैं। शाम होते ही पूरा गाँव आकर खड़ा हो जाता है आपके ठेले पर। और क्या चाहिए? थोड़ा बहुत इधर उधर हो भी गया तो क्या फ़र्क पड़ता है?
फ़र्क पड़ता है शीला, इतने सालों से मेहनत करके मैंने अपनी दुकानदारी बनाई है। मैं नहीं चाहता कि जरा सी लापरवाही से यह खराब हो जाए।
हे मेरे भगवान, ठीक है, लो खुद ही बनाओ अपने बर्गर, मुझे नहीं खराब करनी है तुम्हारी दुकानदारी। लो।
अरे अरे शीला, तुम तो बुरा मान गई। अच्छा सुनो तो।
शीला मनोज को अनसुना कर वहाँ से चली गई। पति पत्नी के बीच ये खट्टी मीठी नोकझोंक अक्सर हो जाया करती थी। मनोज सालों से अपने ही घर के बाहर बर्गर का ठेला लगाया करता था। पूरे गाँव में उसका नाम था। मनोज की सबसे खास बात ये थी कि वो स्वाद के साथ साथ लोगों की सेहत का भी ख्याल रखता था।
अरे मनोज भैया, सच कहता हूँ, कई जगह का बर्गर खाया है मैंने। गाँव तो छोड़ो, शहर के बड़े बड़े रेस्टोरेंट जाके भी खाया, लेकिन तुम्हारे बर्गर की बात ही कुछ और है। कुछ अलग ही स्वाद है इसका। वैसे क्या क्या इस्तेमाल करते हो इसे बनाने में, जरा हमें भी तो बताओ। और एक बात और समझाओ, यहाँ तुमने लिखा है हेल्दी बर्गर। अब भैया ये बर्गर कब से हेल्दी होने लगा है? मेरा बर्गर तो है भैया। चलो विश्वास नहीं हो तो जरा बर्गर को खोलकर अच्छे से देखो, तुम्हारे सारे सवालों के जवाब खुद ही मिल जाएँगे।
वो ग्राहक मनोज की बात मानकर बर्गर को खोलकर अच्छे से देखता है। बर्गर के अंदर कई तरह की सब्ज़ियाँ थीं, जिन्हें बिना तेल के पकाया गया था।
हम्म, मान गए भैया, अंदर तो ऐसा कुछ नहीं मिला जो सेहत को नुकसान दे। लेकिन इस पाव का क्या? ये तो मैदा ही है ना। नहीं भैया, ये गेहूँ के आटे से बना है। मैं और मेरी बीवी इन्हें खुद अपने हाथों से तैयार करते हैं। क्या बात कर रहे हो? सही में यार, तुमने तो सच में कमाल कर दिया है। स्वाद के साथ सेहत भी दे रहे हो, इतना बढ़िया काम कर रहे हो। तो यहाँ गाँव में क्यों पड़े हो भाई? मेरी मानो तो शहर जाकर अपने बर्गर बेचो। तुम्हें पता है, शहर में तुम अपने इन हेल्दी बर्गर की मुँह मांगी कीमत ले सकते हो।
उस ग्राहक की बात मनोज के दिमाग में घर कर गई, लेकिन गाँव छोड़कर यूँ अचानक शहर में बसना उसके लिए एक बड़ी चुनौती थी। देखो जी, ऐसे सोचते रहने से कुछ नहीं होगा। हमारी तो जैसी कटनी थी, कट गई। लेकिन अपना मोनू, उससे भी क्या बर्गर ही बनवाओगे? यहाँ गाँव में एक ढंग का स्कूल भी नहीं है। मुझे तो शहर जाकर बसने में कोई बुराई नहीं दिखती। उल्टा फ़ायदा ही फ़ायदा दिख रहा है। शीला की बातों से मनोज को हिम्मत मिली और आखिरकार उसने गाँव छोड़कर शहर जाने का फैसला कर लिया। शहर आकर मनोज ने अपना काम जमाया ही था कि तभी।
पापा, मुझे थोड़े पैसे दो ना। अरे पर पैसे चाहिए क्यों, ये तो बता। मुझे एक नया खिलौना खरीदना है, वो सामने वाली दुकान से। अच्छा ये ले, पर तू अकेले मत जाना, तेरी माँ आएगी तो वो ही जाकर दिलवा देगी तुझे। माँ को तो बहुत टाइम लगेगा, वो घर के सारे काम निपटा कर ही आएगी, तब तक वो दुकान बंद हो जाएगी। पापा, मैं बड़ा हो गया हूँ, मैं खुद जाकर ले लूँगा।
इतना कहकर मोनू सड़क की तरफ़ भाग गया। जिस दुकान पर उसे जाना था, वो सड़क के उस पार थी। वो शहर की मेन रोड थी, जिस पर ट्रैफ़िक तेज रफ्तार से चलता था। मोनू बिना कुछ देखे बस भागे जा रहा था। मनोज भी उसे रोकने के लिए उसके पीछे दौड़ा, क्योंकि उसने देख लिया था कि एक तेज रफ्तार ट्रक सीधे मोनू की तरफ़ ही आ रहा था। मनोज ने मोनू को तो बचा लिया, लेकिन वो खुद नहीं बच सका। वो हमेशा के लिए जा चुका था। शीला और मोनू को नई चुनौतियों के साथ छोड़कर।
तुम्हारा पति नहीं रहा तो मैं क्या करूँ? अगर किराया नहीं दे सकती हो तो कमरा खाली करो मेरा हाँ।
जी, मैं कहाँ जाऊँगी? मेरे पति ने गाँव का घर बेचकर ही तो यहाँ शहर में अपना काम जमाया था, और अब तो वो भी नहीं है हमारे साथ। भगवान के लिए मुझे कुछ दिनों की मोहलत दे दीजिए साहब, मैं जल्दी ही अपना किराया चुका दूँगी।
ठीक है, पर साफ़ साफ़ सुन लो, सिर्फ़ ये हफ़्ता है तुम्हारे पास। अगले हफ़्ते जब मैं आऊँ तो या तो मेरा किराया मेरे हाथ पर रख देना, या फिर तुम दोनों अपना सामान लेकर यहाँ से पहले ही गायब हो जाना, समझी? गाँव में तो हमारे बर्गर खाने गाँव के सारे लोग आते थे, लेकिन यहाँ तो कोई आ ही नहीं रहा। यहाँ के लोग बर्गर नहीं खाते क्या?
शीला के पास मोनू के सवाल का कोई जवाब नहीं था, क्योंकि वो खुद नहीं समझ पा रही थी कि आखिर उसके पास कोई भी ग्राहक क्यों नहीं आ रहा था। शीला और मोनू ने बड़ी ही मेहनत से बिल्कुल मनोज की ही तरह हेल्दी बर्गर बनाकर तैयार किए थे, लेकिन कोई भी ग्राहक उसके ठेले पर रुकता तक नहीं था।
दरअसल जिस जगह शीला अपना बर्गर का ठेला लगा रही थी, वहाँ पास ही में कई बड़े बड़े ऑफिसेस थे। उनके अलावा एक दो रेस्टोरेंट्स भी थे। लोगों को जब भी कुछ खाना पीना होता था तो वो उन्हीं रेस्टोरेंट्स में जाते थे। शीला को जब तक ये बात समझ में आई, तब तक उसका काफ़ी नुकसान हो चुका था। नहीं नहीं, मुझे कुछ तो करना ही होगा। मैं ऐसे वक्त और पैसे बर्बाद नहीं कर सकती। शीला ने अपने बनाए हुए कुछ बर्गर्स एक टोकरी में रखे और उन्हें लेकर वो उन्हीं रेस्टोरेंट्स के बाहर जाकर खड़ी हो गई। मोनू भी उसके साथ ही था। मेम साहब मेम साहब, ये बर्गर खरीद लीजिए। ये मैंने बनाए हैं, सिर्फ़ बीस रुपए का है। क्या कहा? बीस रुपए? इतना सस्ता? अब वैसे भूख तो लग रही है, बट वो क्या है ना, मैं भी डाइटिंग पर हूँ। मेरा मतलब है कि मैं फ़िलहाल कुछ भी अनहेल्दी ओ, मेरा मतलब है कि मैं समझ गई मेम साहब, पर आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए। इस बर्गर में कुछ भी ऐसा नहीं है जिससे आपकी सेहत को नुकसान हो। और मेरा यकीन कीजिए, इसे खाकर आपका वज़न भी नहीं बढ़ेगा। ये मेरे पति की खास रेसिपी से बने हैं और इनका नाम है हेल्दी बर्गर। क्या? हम्म, कुछ भी मत बोलो तुम। ये सब जानते हैं कि बर्गर एक स्ट्रीट फ़ूड है, ओके? अपनी कमाई के लिए ऐसे झूठ तो मत बोलो। तो तुम इतने सस्ते में हेल्दी बर्गर कैसे दे सकती हो? दे सकती हूँ मेम साहब, यकीन नहीं होता तो इसे खाकर देखिए। उस लड़की का नाम सोनल था, जो पास ही मौजूद एक आईटी कंपनी में मैनेजर थी। वो किसी हेल्दी स्नैक्स की तलाश में ही बाहर निकली थी और शीला की बातों पर उसे बिल्कुल भरोसा नहीं हो रहा था। नॉट एट ऑल. नहीं नहीं, मैं रिस्क नहीं ले सकती। ऐसा करो, पहले तुम मुझे इस बर्गर को बनाने का प्रोसेस दिखाओ, उसके बाद ही मैं तय करूँगी कि मुझे ये खाना है या नहीं। शीला सोनल को लेकर अपने ठेले पर जाती है। उसे एक बिल्कुल फ्रेश बर्गर बनाकर दिखाती है। उसका बर्गर बनाने का तरीका बिल्कुल मनोज जैसा ही था, जो सोनल को बहुत पसंद आया। हम्म, ओह वाह, तुमने तो बिल्कुल सच कहा था। ये बर्गर तो बहुत अलग है। इसमें ज़्यादातर सब्जियों का ही इस्तेमाल किया है तुमने। हम्म, और ये ब्रेड, ये भी अनहेल्दी नहीं है। और सबसे अच्छी बात ये है कि तुमने साफ़ सफ़ाई का भी बहुत ध्यान रखा है। इतना ध्यान तो बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स भी नहीं रखते। तो चलो, अब लास्ट टेस्ट भी कर लेते हैं। देखते हैं ये टेस्ट के हिसाब से खाने लायक है या नहीं। सोनल शीला से उसका बनाया बर्गर लेकर उसे टेस्ट करती है। वो बिना कुछ कहे पूरा बर्गर खा जाती है। बर्गर कैसा है मैडम जी? हम्म हम्म बहुत लजीज। हम्म वाह, ऐसा है जिसे मैं हर रोज खाना चाहूँगी। सच में तुम कमाल हो। अब तक थी कहाँ तुम, हाँ? <laughs> खैर, अब तुम कहाँ होगी ये मैं जानती हूँ। वो देखो, जो सामने बड़ी सी बिल्डिंग है ना, वही मेरा ऑफ़िस है। मैं वहाँ की मैनेजर हूँ और मैं चाहती हूँ कि तुम अब से मेरे ऑफ़िस में काम करने वाले लोगों के लिए ऐसे ही हेल्दी बर्गर्स बनाओ, वो भी हर रोज, ओके? जी अ, मैं कुछ समझी नहीं। देखो, मेरा मतलब है कि अब से तुम मेरे ऑफ़िस की कैंटीन में काम करोगी। तुम्हें सिर्फ़ बर्गर्स ही बनाने होंगे, ठीक वैसे जैसे तुम यहाँ बनाती हो। मेरा यकीन करो, तुम्हें यहाँ से ज़्यादा दाम भी मिलेगा और ज़्यादा काम भी। सोनल की बात सुनकर शीला की आँखों में आँसू आ जाते हैं। सोनल उसके लिए उम्मीद की वो किरण बनकर आई थी जिसके सहारे अब वो न सिर्फ़ अपना और मोनू का अच्छे से गुजारा चला सकती थी, बल्कि मनोज के सपने को भी पूरा कर सकती थी।